उन लोगों के लिए खुशखबरी है जो लोग tata punch के दीवाने हैं, क्योंकि tata punch का फेसलिफ्ट आने वाला है और बम्पर की डिजाइनिंग है वो भी इसमें चेंज होगी। 10.25 इंच का touch screen, wireless charging pad भी मिलेगा, सेंटर में कंसोल भी आपको ईवी की तरह मिलने लगेगा, साथ ही ड्राइवर आपको आर्मरेस्ट भी इसमें फोर स्पोक स्टीयरिंग है जैसी आपको ईवी में देखने को मिलती है। प्योर वेरिएंट आता था, प्योर के बाद प्योर रिदम आता था, उसको डिसकंटिन्यू करके प्योर ऑप्शनल ऐड किए जा रहा है। हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. और आज मैं बात करने वाला हूं टाटा की ऐसी कार के बारे में जिसकी सेल एक तरफ होती है और टाटा की बाकी कारों की सेल एक तरफ। और इवन इतना नहीं, टाटा से नहीं मारुति की गाड़ियों से भी जो हाईएस्ट सेलिंग कार है उससे भी टक्कर ले लेती है। और उन लोगों के लिए खुशखबरी है जो लोग tata punch के दीवाने हैं, क्योंकि tata punch का फेसलिफ्ट आने वाला है। और यकीन मानिए बाहर से ज्यादा अंदर बड़े चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जिन लोगों को यह लगता था कि यार फीचर्स की कमी है, कुछ वेरिएंट्स में प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, साथ ही बाहर भी कुछ कॉस्मेटिक चेंज नहीं है, उनके लिए काफी खुशखबरी है, क्योंकि काफी कुछ चेंजेस आपको मिलने वाले हैं। और कब इसका लॉन्च होने वाला है वो सब कुछ पता चलेगा आज आपको इसी वीडियो में। और एक छोटा सा और पॉइंट है जहां पे सुधार की गुंजाइश थी वहां पे शायद टाटा नहीं करने वाला है, वो सब कुछ हम बताएंगे आपको इसी वीडियो में। चलिए सबसे पहले लुक्स की बात करते हैं, क्योंकि जो इसका लुक है जैसा अभी ईवी tata punch की आती है काफी स्टाइलिश कर दिया है। हालांकि जो फ्रंट से अगर आप देखेंगे तो बोनट वैसे ही मिलेगा, विंडशील्ड वैसे ही मिलेगी, लेकिन बम्पर और हेडलाइट्स में आपको चेंज देखने को मिलेगा। जो इसके डीआरएल्स हैं, जैसे आप ये ईवी में देख रहे हो, इस तरह के कुछ आपको डीआरएल्स मिलेंगे। क्योंकि ईवी है ये पूरा आगे से बंद होती है, लेकिन जब आईसीई इंजन होगा यानी जो पेट्रोल वाला इंजन होगा उसमें आपको ग्रिल मिलेगी, आगे जाली मिलेगी, जो कि पुरानी वाले डिजाइन से काफी फ्रेश रहेगी। साथ ही जो बम्पर की डिजाइनिंग है वो भी इसमें चेंज होगी। इसके अलावा साइड प्रोफाइल की बात करें तो साइड से डिजाइनिंग, लेंथ, डायमेंशन ये सब कुछ सेम होगा, लेकिन एलॉय व्हील की डिजाइन यहाँ पे बदल जाएगी। ये आप देखो एक स्पाइड तस्वीर है जो कि रश लेन पे मुझे देखने को मिली, उसमें अगर आप देखोगे तो एलॉय व्हील्स की डिजाइनिंग आपको चेंज देखने को मिलेगी। वहीं रेयर प्रोफाइल की बात करते हैं, अगर हम पीछे से जब आप देखेंगे तो बहुत ज्यादा आपको चेंज देखने को नहीं मिलेगा। हाँ ये जरूर है कि जो इसकी टेल लाइट्स है उसमें एलईडी के इंसर्ट्स आपको नजर आएंगे, यानी थोड़े बहुत चेंजेस होंगे इसके टेल लाइट में, और साथ ही बम्पर में भी माइनर ट्वीक्स किए जाएंगे, जिससे बाहर से ये एक पुरानी पंच से तो रिफ्रेशिंग लगने लगेगी, लेकिन बहुत कुछ ईवी वाली पंच जैसी लगने लगेगी। अब भाई बाहर से तो पूरी तरह से कार तैयार हो गई है, लेकिन अंदर आपको बता दें कि जो सबसे बड़ा चेंज आपको ऑब्जर्व करने को मिलेगा वो है भैया इसका 10.25 इंच का टच स्क्रीन, यानी बड़ा वाला जो टच स्क्रीन है वो अब आपको इसमें मिलने लगेगा। साथ ही जब टच स्क्रीन बढ़ रही है तो भाई Apple car play, Android Auto ये सब आपको वायरलेस मिलने लगेगा। इसके अलावा आपको वायरलेस चार्जिंग पैड भी मिलेगा। साथ ही जो इसका चार्जिंग पोर्ट्स होंगे, जैसे सी टाइप वाले जो पोर्ट हैं वो आपको फास्ट चार्जिंग के साथ इसमें मिलने लगेंगे। एक और बड़ा चेंज होगा कि सेंटर में कंसोल भी आपको ईवी की तरह मिलने लगेगा, साथ ही ड्राइवर आपको आर्मरेस्ट भी इसमें मिलने लगेगा। हो सकता है उसमें छोटी बहुत स्टोरेज की स्पेस भी आपको दे दी जाए। इसके अलावा एक और बड़ा चेंज होगा कि कई वेरिएंट्स में आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ भी इसमें ऑफर की जाने लगेगी, जैसा कि आपको ईवी में मिलता है। तो यानी अब नॉर्मल आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ भी कई वेरिएंट्स में देखने को मिलेगी। एक और ऐसा पॉइंट है जो अभी तक टाटा ने कंफर्म नहीं किया है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि जो एल्यूमिनेटेड लोगो वाली जो स्टेयरिंग है, न्यू स्टेयरिंग जो फोर स्पोक स्टेयरिंग है, जैसी आपको ईवी में देखने को मिलती है, वही स्टेयरिंग इसके टॉप वेरिएंट्स में भी ऑफर की जा सकती है। अब आपको बताएं कि भाई ये सारे फीचर्स तो ऐड कर दिए हैं, लेकिन ये फीचर्स मिलेंगे किसमें? भाई कई ऐसे वेरिएंट्स हैं जिनको डिसकंटिन्यू भी किया जा रहा है, कुछ नए वेरिएंट्स को ऐड भी किया जा रहा है। स्पेशली जो पैक वाली चीज है उसको हटा के ऑप्शनल प्लस और प्लस एस करके वेरिएंट्स में ऐड ऑन हो रहे हैं। जैसे कि प्योर वेरिएंट आता था, प्योर के बाद प्योर रिदम आता था, उसको डिसकंटिन्यू करके प्योर ऑप्शनल ऐड किए जा रहा है, जिस वेरिएंट में आपको ऑल डोर्स पावर विंडोज मिलेंगे, साथ ही सेंट्रल लॉकिंग का ऑप्शन मिलेगा, ओआरवीएम्स को आप एडजस्ट कर सकेंगे वो भी चीज मिलेगी, साथ ही व्हील कवर मिलेगा। यानी जो सेकंड बेस वेरिएंट होगा उसमें आपको ये कुछ फीचर्स ऐड हो जाएंगे, जिससे वो और ज्यादा वैल्यू फॉर मनी बन जाएगा। वहीं अगली सीरीज की बात करें तो जो इसकी एडवेंचर सीरीज है उसमें आपको एडवेंचर एस करके एक ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ मिलेगी, साथ ही आपको सेंटर कंसोल वो ड्राइवर आर्मरेस्ट वाला वो मिल जाएगा और उसी के साथ ही रेयर एसी भी मिल जाएगा। इसके अलावा जो इनका अकम्प्लिश्ड प्लस वेरिएंट है उसमें आपको 10.25 इंच की टच स्क्रीन मिलने लगेगी, जिसमें Apple CarPlay, Android Auto supportive रहेगी। तो अब आपको क्या हो रहा है भैया कि ये टच स्क्रीन मिलने लगी, सेंटर कंसोल मिलने लगा, रेयर में एसी वेंट मिलने लगा। लेकिन अगर आप इसके साथ एस ऐड कर दोगे तो आपको सनरूफ भी मिलने लगेगी। अब अगला जो वेरिएंट आता है जो इनका सीरीज में होता है वेरिएंट्स में, वो ऐड होंगे, साथ ही वायरलेस चार्जिंग पैड एक जो है वो ऐड कर दिया जाएगा। और अगर आप एस लेते हैं तो उसमें आपको सनरूफ भी मिलेगी। तो ये कुछ ऐसे फीचर्स थे जिनका डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरह से किया जाएगा, जिससे कि ये और वैल्यू फॉर मनी बन जाएगी और सेल्स में तगड़ी टक्कर देती है मारुति की कार्स को। हाँ, लेकिन लोगों को जो एक शिकायत रहती है tata punch से, भाई सेफ्टी में भी बढ़िया है, फीचर्स में बढ़िया है, लेकिन इंजन से लोग थोड़ा सा और एक्सपेक्ट करते हैं, तो वो उनकी निराशा <laughs> कंटिन्यू रहने वाली है, क्योंकि इंजन में कोई चेंजेस नहीं कर रहे हैं। वही आपको 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर इंजन मिलेगा जिसमें आपको छियासी एचपी की पावर मिलती है और 113 एनएम का टॉर्क मिलता है, जो कि five speed manual gear box के साथ मिलता है, साथ ही एएमटी गियर बॉक्स के साथ मिलता है। हाँ, एक चीज जरूर अच्छी है कि आपको जो सीएनजी वाला वेरिएंट है जिसमें डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी मिलती है, जिससे आपको बढ़िया बूट स्पेस भी मिलता है। कोशिश ये भी होने वाली है जैसे बाकी कार्स में आपको सीएनजी वाली गाड़ी में भी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर किया जा रहा है, हो सकता है जो tata punch facelift आने वाली है उसमें आपको सीएनजी वाले वेरिएंट में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी ऑफर किया जाए। अब दोस्तों आपको ये जानना होगा भैया ये लॉन्च कब होने वाला है। आपको बता दें कि बहुत जल्द ये लॉन्च होने वाला है, यानी दशहरा और दिवाली के आसपास जो फेस्टिव सीजन आने वाला है उसमें ये लॉन्च की जाने वाली है। और इसके अलावा जो प्राइसिंग होगी, जो अभी मौजूदा प्राइसिंग है छह लाख तेरह हजार से लेकर दस लाख बीस हजार के बीच में सभी वेरिएंट्स रहते हैं, तो टॉप वेरिएंट्स में इतने सारे फीचर्स ऐड होंगे तो बीस पच्चीस हजार रुपए ही ज्यादा बढ़ेगा, उससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा। वेरिएंट वाइज भी हो सकता है पंद्रह से बीस हजार रुपए बढ़े, लेकिन अगर टॉप वेरिएंट की हम बात करेंगे जो दस लाख बीस हजार का है वो आपको साढ़े दस लाख के अंदर ही एक्स शोरूम पड़ेगा। तो जो भाई tata punch और टाटा के लवर्स हैं उनके लिए ये तो एक अच्छी खुशखबरी हो गई, क्योंकि tata punch में बहुत दिन से ना कोई अपग्रेड आया नहीं था, और जिस तरह से कंपटीशन है भैया अपग्रेड तो दिन पर दिन आपको लाना पड़ेगा, तभी आप सर्वाइव कर पाओगे। और यही चीज टाटा को समझ में आया कि भैया हमारा जो कमाऊ पूत है अगर उसको हम सजा धजा के नहीं रखेंगे तो भैया टाटा की नैया कैसे पार होती रहेगी। बाकी आप लोग क्या सोचते हो और क्या कुछ अपडेट होना चाहिए था tata punch facelift में, आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।